नमस्कार दोस्तों, सभी लोगों को नवरात्रि की शुभकामनाएं। आप लोग अच्छे रहें, स्वस्थ रहें और आपको नौकरी जल्दी मिले। आज हम बात करने वाले हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं इस वक्त हम बात करने वाले बिहार गवर्नमेंट में जीएनएम की कितनी सैलरी होने वाली है, जीएनएम के एक्चुअली में सैलरी कितना है, GNM Salary 2022 पर हम बात करेंगे और जीएनएम के न्यू अपडेट क्या है। तीन ऐसे पॉइंट्स हैं जो हम आपसे बात करने वाले हैं। एक चीज और कहूंगा कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा इसी तरह से लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले एक चीज और कहूंगा कि टेलीग्राम का लिंक है, उसको भी आप जरूर ज्वाइन कीजिए। और एक चीज और कहना चाहूंगा कि आप इस वीडियो को जितना है अपने ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक पे, इंस्टा पे, टेलीग्राम पे शेयर कर दीजिए। इससे अच्छा चैनल आपको नहीं हो सकता नर्सिंग के फील्ड की। STG News चैनल ही था जो जीएनएम की 2020 के लिए आवाज उठाया था और आज हम फिर कैंपेनिंग उठा रहे हैं। आपसे दावा कर रहे हैं कि फिर हम जीएनएम की आवाज उठा रहे हैं परमानेंट वैकेंसी बीटीएससी के, के तरफ से। इसलिए हम आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि प्लीज इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिए और हम आपको पहले प्रूव करेंगे कि जीएनएम के बिहार गवर्नमेंट में कितनी सैलरी है। जैसा कि आप एक देख सकते हैं, ये हमारे पास सैलरी स्लिप है बिहार गवर्नमेंट की जुलाई 2022 की है, यानी रिसेंटली अभी की है। ये बात करते हैं बिहार स्वास्थ्य विभाग के तरफ से, यानी comprehensive financial management system government of Bihar. Salary slip आप देख सकते हैं मंथ ऑफ जुलाई का। हमने ये चीज़ों का नाम वगैरह को जो है मैंने हाइड कर रखा है, ये सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन देना ठीक नहीं है। ये जो है परमानेंट है, जो जीएनएम है उनके बारे में हम बात कर रहे हैं। ये जीएनएम की सैलरी स्लिप हम दिखा रहे हैं आपको, आपको एक अंदाजा लग जाए कि आखिर जीएनएम की सैलरी कितना है। इकतीस दिन इन्होंने जुलाई में काम किया, उसकी सैलरी क्या है। जैसे कि आप देख सकते हैं बेसिक पे आप देख सकते हैं सैंतालीस हजार छह सौ है और ड्रेस अलाउंस यानी जो कपड़े का उनको मिलता है सोलह हजार एक सौ चौरासी रुपये मिलता है। और हाउस रेंट जो इस समय आप देख सकते हैं अट्ठा यानी दो हजार आठ सौ छप्पन रुपये मिल रहा है। तकरीबन तकरीबन मान के चलिए साढ़े अट्ठाईस सौ रुपये मिलता है। अब बात करें मेडिकल अलाउंस की बात करें तो एक हजार रुपये मेडिकल अलाउंस का मिलता है। अदर अलाउंस में आप देख सकते हैं छह हजार छह सौ मिल रहा है। इसके जोड़ने के बाद जो टोटल सैलरी इनकी बनती है चौहत्तर हजार दो सौ चालीस रुपये आप देख सकते हैं सैलरी आज के डेट में बन रही है चौहत्तर हजार दो सौ चालीस रुपये। अब इसमें बड़ा सवाल ये है कि ये सी एस सी है, कुछ पी एस सी होता है, कुछ सदर होता है, तो ये बात फ्लक्चुएशन कर सकता है। अगर मान लीजिए कोई सदर में है, एग्जाम्पल के तौर पर मान लीजिए कोई सदर में है कहीं पे, तो उसकी सैलरी दो हजार रुपये और बढ़ जाएगी। यानी कि जो आप चौहत्तर हजार आप यहाँ देख रहे हैं तो दो हजार आप और इसमें ऐड कर लीजिए, यानी छिहत्तर हजार दो सौ चालीस रुपये के आसपास सैलरी होने वाला है। लेकिन यहाँ पर सवाल यह है कि सब कुछ सैलरी आपको मिलती नहीं है, कुछ इसमें से सैलरी डिडक्ट भी होती है, वो भी हम आपको दिखा रहे हैं। जैसे आप देख सकते हैं डिडक्शन यानी कटौती भी होती है इसमें से। जैसे कि आप जीपीएस में देख लीजिए, यहाँ पर तीस रुपये कट रहा है, इनकम टैक्स मंथली कट रहा है, कहीं कहीं महीने में भी, कहीं कहीं हो सकता है साल को भी कटे, तो तकरीबन चार हज़ार इनका इनकम टैक्स में भी कट रहा है। और एनपीएस जो कंट्रीब्यूशन है उसमें भी छः हज़ार तीन सौ अड़सठ रुपये आप देख सकते हैं। टोटल अगर बात करें कि खर्चा इनका कितना है, कितना डिडक्शन हो रहा है, दस हजार चार सौ आठ रुपए की डिडक्शन हो रहा है। अब आपके दिमाग में आएगा कि अगर काटने के बाद सैलरी क्या बनती है, वो हम आप अगले स्क्रीन यानी अगली रिपोर्ट में हम आपको दिखाने वाले हैं। देखिए चौहत्तर हजार दो सौ चालीस रुपये आपको ये लिखा हुआ है, जैसा कि हम अपने स्क्रीन पर पहले से ही लिख दिया है। इसमें से दस हजार चार सौ आठ रुपये अगर डिडक्ट करते हैं तो इनकी नेट सैलरी बनती है तिरसठ हजार आठ सौ बत्तीस रुपए। लेकिन ये बात ध्यान रखिए, ये हर जुलाई में यानी अभी दो हज़ार बाईस चल रहा है तो दो हज़ार तेईस में भी सैलरी बढ़ेगी। अब वो डीए बढ़ते रहता है। इस समय जो डीए है चौंतीस परसेंट है, ठीक है, के आसपास है। ये फ्लक्चुएशन करेगा, आगे फिर बढ़ेगा। तो ये रिपोर्ट हम आपको थोड़ा बताएं कि आपको आइडिया लग जाएगा कि जीएनएम की एक्चुअली बिहार में कितनी सैलरी है। आप लोगों को आइडिया लग गया होगा कि एक्चुअली जीएनएम के जो परमानेंट जो दो हज़ार बीस में ज्वाइन की थी, आज की डेट में सैलरी कितना है, चौहत्तर हज़ार दो सौ चालीस रुपये है। लेकिन सदर में अगर होता है तो ये सैलरी आपको बढ़ जाएगी दो हज़ार रुपये, यानी कि ये मान के चलिए छिहत्तर हज़ार के आसपास सैलरी होने जा रही है। और काट पीट कर आपको समझिए कि इन हैंड जो सैलरी मिलती है पैंसठ हज़ार अड़सठ हज़ार के आसपास मिलती है। अब बात यह है कि जीएनएम की अगर जो कॉन्ट्रैक्ट पर जो बिहार गवर्नमेंट में जो काम करती है उनकी सैलरी कम है, उनकी सैलरी बीस हज़ार है। इसीलिए कुछ हमेशा आवाज़ उठती रहती है कि जो जीएनएम एक डिग्री वाली हैं तो उनको क्यों नहीं परमानेंट किया जाता। जैसा कि आप लोग भी हमेशा यही पूछते हो कि बीटीएससी के तरफ से जो जीएनएम की वैकेंसी आएगी वो हमारे लिए बेस्ट होगा। हम इसीलिए हम आपको कह रहे हैं कि जीएनएम की परमानेंट वैकेंसी आएगी। ये डेट बार बार आप लोग पूछते हो, ये डेट हम इसके बारे में अपडेट देंगे, लेकिन अभी कोई ऑफिशियल अपडेट नहीं आ रही है। इसलिए हम कयास लगाकर हम आप तक ये वीडियो पहुंचा रहे हैं कि आप लोग घबराइए मत, हम लोग इस पर लगे हुए हैं। और जिस तरह से दो हज़ार बीस में हमने आवाज़ उठाया था, दो हज़ार बाईस में हम अपने हक दिलाने के लिए हम आवाज़ उठा रहे हैं। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अपने फ्रेंड को शेयर कर दीजिए, कि इससे अच्छा चैनल नहीं हो सकता। तो आज के न्यूज में यही था, वक्त हो गया है विदा लेने का। देश दुनिया के तमाम खबरों के लिए बने रहिए STG NEWS चैनल के साथ। अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अगर फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस पेज को लाइक कीजिए और टेलीग्राम का लिंक इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसको भी आप जरूर उसको फॉलो कीजिए, हमसे सीधा बात कीजिए। ग्रुप में अगर आप जुड़े रहिएगा तो हम एक प्लेटफॉर्म पर आकर लोगों से बात करेंगे और सरकार के ऊपर प्रेशर बनाएंगे और बीटीएससी से जल्द से जल्द जीएनएम की वैकेंसी दिलाने का काम करेंगे। तो आज के न्यूज में ही है, वक्त हो गया है विदा लेने का। Thank you so much.